नमस्कार। आज कल के समय में सब कुछ वेस्टर्नाइज हो गया है, सब कुछ मॉडर्नाइज हो चुका है। कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा लगता है देख करके, लेकिन कभी-कभी बुरा भी लगता है। बात मैं आज आपसे यंत्रों की करूंगा जो कि आज के समय में खिलवाड़ हो गए हैं। जब छोटे बच्चे थे तो कलरिंग बुक आती थी, कर्सिव राइटिंग की बुक आती थी, कलरिंग बुक आती थी, उसमें फोटो बने होते थे, हाथी घोड़ा चीता, उसको रंग करना होता था, रंग बिरंगे रंग करना होता था। तो कोई हाथी को सफेद कर देता था, कोई हाथी को चितकबरा कर देता था। चितकबरा हाथी तो पता नहीं कहाँ होता है, जो भी है। आज के समय में दुख की बात यह है कि जो हिंदू धर्म के पुरोधा हैं, समझते हैं, बताते हैं खुद को, वो खुद ही अपने अल्पज्ञान के कारण हिंदू धर्म का सर्वनाश करने में लगे पड़े हैं। एक हमारे मोदी सुबह शाम मेहनत करके हिंदू धर्म को बचाना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ लोग जो है कि हिंदू धर्म का नाश करके छोड़ेंगे मुझे तो, और वो भी वेस्टर्न कॉन्सेप्ट से प्रभावित होकर। भाई मंडला में, Yantra में कुछ फर्क, और यंत्र जो है कोई बच्चे का खिलवाड़ नहीं है। आजकल तो लोग क्रेयंस बुक में ग्लिटर लगा करके और पता नहीं क्या क्या लगा करके यंत्र बनाए जा रहे हैं। ये कुछ नहीं करना है, अपने सर्वनाश को बुलावा देना है। तंत्र के ग्रंथों में साफ लिखा है कि जो सही विधि का इस्तेमाल ना करते हुए गलत विधि से यंत्र बनाता है, वो खुद अपनी कुल, अपनी सात पिछली कुल और सात अगली पुश्त समेत नरकगामी होता है, विनाश को प्राप्त करता है। क्योंकि आप लोग मुझे देखते हैं, सुनते हैं, मानते हैं, इसलिए मैंने समझा कि आप लोगों को थोड़ा सा गाइड मैं कर दूं। कुछ बात इसमें समझने की है। यंत्र दो तीन प्रकार के होते हैं। एक तो ऐसा यंत्र होता है जो कि आप मेरे पीछे देख रहे हो, ज्योमेट्रिकल डायग्राम से, ट्रायंगल से, स्क्वायर से, रेक्टेंगल से बना होता है। इसमें ऊपर जो ट्रायंगल जा रहा है वो अग्नि तत्व, नीचे जो ट्रायंगल जा रहा है वो जल तत्व, जो सर्कल है वो वायु तत्व, जो स्क्वायर है वो पृथ्वी तत्व, और जो बिंदु है बीच में वो आकाश तत्व का द्योतक है, बताता है। अब इसमें जो देवता है वो देवता का स्वरूप जो साकार स्वरूप नहीं है, जो निराकार स्वरूप है, वो तो केवल आकाश तत्व ही है। उसके आसपास में ये जो ट्रायंगल सर्कल जो विभूतियां बना रहे हैं वो उनकी अलग प्रकार की शक्तियां हैं। तो अगर मैं अपने पीछे लगे श्री यंत्र की बात करूं तो इसके हर ट्रायंगल पे, हर पेटल पे एक देवता है। वो देवता जो मुख्य देवता जिसके बीच में है श्री देवी, क्योंकि Shri Yantra ललिता त्रिपुर सुंदरी, ललिता त्रिपुर सुंदरी की विभिन्न विभिन्न शक्तियां, विभिन्न विभिन्न सहचरियां इसके अलग अलग पेटल्स पे बैठी हुई हैं और एक सिर्फ इस श्री यंत्र का पूजन करने से ही सभी देवियों का पूजन हो जाता है। यही यंत्र का पर्पस है। सीधे शब्दों में मैं बोलूं तो देवता का शक्ति शरीर जो है, देवता का जो शक्ति रूपक जो शरीर है, तत्वात्मक जो शरीर है, वही यंत्र है। एक बात समझने की है, सिर्फ अद्वैत वेदांत के अनुसार सिर्फ जीवित चीजों में ही नहीं, सिर्फ इंसानों में ही नहीं, सॉरी, हर जीवित चीज में देवता का वास है। अगर आप कभी हवन वगैरह आपने कभी किया हो, पूजा पाठ कभी आपने किया हो, तो आपको ये बात पता होगी कि जो चीजें नेचुरल नेचर से प्राप्त होती हैं उसी के द्वारा पूजा की जाती है। नवरात्र में अखंड दीप जलाने के लिए घी का इस्तेमाल होता है, तेल का इस्तेमाल होता है। अब आपको पता है घी दूध से निकलता है, तेल जो है कि अलग अलग प्रकार से निकलता है, सरसों का तेल सरसों से निकलता है, अलग प्रकार का तेल अलग से निकलता है। अब ऐसा तो है नहीं कि इजीली अवेलेबल है तो आप भाई मंदिर में जो दीपक है वो डीजल से जलाने लगेंगे, पेट्रोल से जलाने लगेंगे, इजीली अवेलेबल है, ऐसा तो नहीं करेंगे ना। हवन में जो भी चीज, हवन में जो लकड़ियां होती हैं वो पेड़ से प्राप्त होती है। पूजा में जो कपूर होता है वो आम, वो आम कह रहा हूं, केले के पेड़ से प्राप्त होता है। तो जब यंत्र बनाया जाता है तो यंत्र भोजपत्र पे बनाया जाता है। भोजपत्र जो है वो पेड़ की खाल है, उसको अनार की कलम से, आम की कलम से लिखा जाता है। अब ये अनार या आम के पेड़ से निकलता है। उसको चंदन से लिखा जाता है, चंदन पेड़ से आता है। नहीं तो उसको विभिन्न प्रकार के फूलों के रस से लिखा जाता है। हर यंत्र रस से नहीं लिखा जाता, कुछ ही यंत्र रस से लिखे जाते हैं, या कुमकुम से लिखा जाता है। ये सब पूजा में प्रयुक्त होने वाली चीजें हैं। इन सब चीजों से, जैसे पूजा में जो है कि दीपक जो है वो अग्नि का कारक है, जल तो जल है ही, जो धूप है वो आकाश तत्व का कारक हुआ, सॉरी जो धूप है वो पृथ्वी तत्व का कारक है, जो चंदन है वो आकाश तत्व का कारक है, जो फूल है वो, सॉरी जो चंदन है वो वायु तत्व का कारक है, और जो फूल है वो आकाश तत्व का कारक है। तो पंच तत्व का बना हुआ ये शरीर, केवल आकाश तत्व का बना हुआ ये देवता, और पांच प्रकार के तत्वों को अलग अलग मात्रा में मिला करके, अलग अलग संयोजन में मिला करके एक ऐसा चित्र निर्माण किया जाता है, एक ऐसा डायग्राम निर्माण किया जाता है जिसमें वो देवता प्रकट हो, और केवल उस चित्र के पूजन के द्वारा देवता का पूजन हो सके। एक यंत्र में बहुत देवता होते हैं, लेकिन केवल एक यंत्र को नमस्कार कर लेने से हर देवता को नमस्कार हो जाता है।
अब इसमें यंत्र में भी बहुत प्रकार के हैं। कुछ ऐसे यंत्र होते हैं जिनकी रोज पूजा करनी होती है, कुछ ऐसे यंत्र होते हैं जिनकी केवल दर्शन मात्र से फल होता है। इस बात में निर्भर करता है कि बनाने वाले ने कैसा यंत्र बनाया है, किस पर्पज से बनाया है और किस देवता के लिए बनाया है, और उसी के हिसाब से बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। लोग सोचते हैं कि श्री यंत्र पूजा कर रहे हैं, श्री यंत्र पहन भी लेंगे, पहन भी लेते हैं कभी कभी। अब आपको मैं स्पष्ट बता दूं कि जो यंत्र पूजन किया जाता है वो पहना नहीं जाता। पहनने वाला यंत्र अलग प्रकार का होता है, पूजन का यंत्र अलग प्रकार का होता है। जनरली जिस यंत्र की पूजा होती है वो चौकोर फ्रेम पे बना होता है या सर्कल गोल बना होता है। पहनने वाला जो यंत्र है वो या तो गोल होता है या उसमें जो सर्कल होता है वो ऐसे बर्फी का जैसे होता है ना, बर्फी का सॉरी उसमें जो स्क्वायर होता है बर्फी जैसा स्क्वायर होता है, सिलेंड्रिकल स्क्वायर होता है। नॉर्मल स्क्वायर जैसे मेरे पीछे आप यंत्र देख रहे हैं, ऐसे यंत्र को पहना नहीं जा सकता। लेकिन अब लोग आज पैसा कमाने के लिए अल्प ज्ञान अपना दिखाते हुए जो है कि ऐसे यंत्र को भी पहनने के लिए दे देते हैं। फिर भला हो बेचने वाले का और भला हो पहनने वाले का, क्योंकि भला हो इसलिए कह रहा हूं क्योंकि विनाश तो इनका निश्चित ही है, तो हमारे कहने से ही थोड़ा सा भला हो जाए तो अच्छा है, ठीक है ना। तो ये जो यंत्र है ये कोई खिलवाड़ करने की चीज नहीं है, इनको बनाने की एक प्रॉपर विधि है। शुभ मुहूर्त निकाल के उस शुभ मुहूर्त में फॉर्मल विधि से जो कि शास्त्रों में कहा गया है या तंत्र की परंपराओं में गुरु के द्वारा प्राप्त होता है, उस विधि से शुभ मुहूर्त में यंत्र बनाया जाता है। यंत्र बनाते समय भी बहुत बातों का ध्यान रखा जाता है। एक जगह पर रखना है इस यंत्र को या घुमा भी सकते हैं, पहनना है या पूजन करना है, पूरा इसका एलेबरेट पूजन होना है या फिर इसका केवल नमस्कार करने के लिए है, है ना, किस पर्पस के लिए। क्योंकि अगर डेली पूजन होना है तो यंत्र में कम शक्ति भी हो तो डेली पूजन से शक्ति बढ़ेगी। अगर केवल नमस्कार होना है तो ठीक ठाक शक्ति के साथ यंत्र बनाना चाहिए। तो उसके हिसाब से शुभ मुहूर्त को देखते हुए अलग अलग प्रयोजन से अलग अलग प्रकार के, एक ही यंत्र के मल्टीपल वेरिएशन होते हैं, अलग अलग प्रकार के पर्पस के लिए मल्टीपल वेरिएशंस के साथ यंत्र बनाया जाता है। आज के समय में जो लोग रंग बिरंगे पन्ने लेकर के ग्लिटर पेपर से रंग बिरंगे जो यंत्र बना रहे हैं, एक तो वो किसी काम के नहीं है, दूसरा किसी काम के ना होने के साथ ही जिसने ऐसा यंत्र बनाना बताया है, जो ऐसा यंत्र बनाता है, जिस घर में ऐसा यंत्र बनाया जाता है, जो ऐसे यंत्र को पहनता इत्यादि है, वो सब के सब विनाश के भागी होते हैं, काल के गाल में समाते हैं, उनकी जीवन में दुर्गति होती है। बेशक आपको बनाते हुए या पहनते हुए पहले दिन में ऐसा लगे कि अरे बहुत अच्छा हो रहा है, क्योंकि आजकल तो लोग हर समय हेलुसिनेशन में रहते ही हैं, तो जो शुरुआत में लगता ही है, लेकिन लंबे समय में ये सब चीजें जो है कि बेकारी का कारण बनती है। तंत्र जगत में, साधना के जगत में ऐसी बातें बहुत पॉपुलर हैं कि आदमी पूजा करने गया पागल हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये सब इसी वजह से होता है, फालतू ऐसे काम करने की वजह से ही होता है। लेकिन आजकल लोगों ने नाम प्रसिद्धि की चाहत में, पैसा कमाने की वजह से, अज्ञानी खुद होते हुए लेकिन खुद को ज्ञानवान दिखाने के चक्कर में ऐसी उलूल जुलूल फालतू बातें फैला रहे हैं, जिसकी वजह से उनका और उनको जो मानते हैं उनका तो सर्वनाश हो ही रहा है, उसके साथ के साथ में हिंदू धर्म का भी सर्वनाश हो रहा है। भाई विदेश के लोगों को पता नहीं है तो वो कुछ भी करते रहते हैं, है ना। उनका तो मंत्र भी ऐसे जपते हैं कि भगवान अगर अपना नाम ही सुन ले तो उसको लगे किसको बुला रहा है। तो उनके अंधानुकरण में कम से कम आप तो असली वैदिक संस्कृति से आते हैं, तो आप तो असली वैदिक संस्कृति को वैसे फॉलो करें, वैसे पालन करें जैसे उसको पालन किया जाना है। अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता के साथ खिलवाड़, छेड़छाड़, मजाक बंद करें।